साथियों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से मेरे YouTube channel physical education point में। जैसा कि बता दें, आज मैं आपके सामने मिस्टर धर्मेंद्र पांडे जी के व्हाट्सएप चैट लेकर आया हूं, जिसमें उन्होंने स्पष्ट कहा है कि जितने भी वेटिंग लिस्ट वाले विद्यार्थी हैं उन सभी को लखनऊ आना अनिवार्य है। आप मेरी बातों का विश्वास न करिए, इसलिए मैं सीधे उनका चैट बॉक्स को कॉपी करके आपके सामने लेकर आया हूं। यहां पर आप देख सकते हैं धर्मेंद्र पांडे जी का यहां पर नंबर है, आप उनसे बात कर सकते हैं और उनसे राय ले सकते हैं कि लखनऊ पर कहां आना, क्योंकि सोमवार यानी कल का दिन हमारे लिए ऐतिहासिक दिन बनने जा रहा है। यदि आप सभी लोग थोड़ा सा सहयोग दिखा दें, आप लोग लखनऊ आ जाए तो हमारी बात कल बन जाएगी। साथियों, आप सभी लोग सोमवार के लिए तैयार रहिए। सभी महिला और पुरुष सभी अभ्यर्थी लखनऊ आइए। हम सभी लोग तीन ज्ञापन तैयार करके आएंगे, जिसमें एक उप मुख्यमंत्री, दूसरा शिक्षा मंत्री, तीसरा अपर सचिव माध्यमिक के लिए होगा। इसमें हम सभी अपनी सारी समस्याओं को लिखेंगे, हमें किन किन कठिनाइयों, किन किन समस्याओं का सामना वर्तमान प्रणाली में करना पड़ रहा है, यह सभी का उल्लेख हमें करना है। साथियों, सभी की सहभागिता बहुत ज़रूरी है। आपको बताना चाहूँगा, मध्य प्रदेश में वहाँ के पुरुष और महिलाएं अभ्यर्थियों ने बहुत बढ़ चढ़कर भाग लिया। महिलाओं की भूमिका बहुत ज़बरदस्त थी, जिसका परिणाम था वहाँ काउंसलिंग कराकर प्रतीक्षा सूची के अभ्यर्थियों की नियुक्ति दी गई। इसी तरह हम सभी को आगे आना होगा और सोमवार का दिन यह निर्धारित कर देगा कि हम लोगों की काउंसलिंग होगी कि नहीं। इसके लिए हम सबको बहुत बड़ी जिम्मेदारी बनती है। आप सभी बरसात को देखते हुए अपनी तैयारी के साथ जरूर आएं। धन्यवाद। धर्मेंद्र पांडे। दोस्तों, ये धर्मेंद्र पांडे जी की बातें हैं, आप इनको अच्छे से मन बनाइए और लखनऊ आइए। अभी आपके पास समय है, अभी सुबह का टाइम है और आप लोग अभी आ सकते हैं। और जितने भी लखनऊ के अगल बगल के साथी हैं वो तो ज़रूर आएंगे, लेकिन यदि कोई बहुत दूर से है, कुछ परिस्थितियां हैं, तो वो अपना आर्थिक सहयोग दे सकते हैं धर्मेंद्र पांडे जी के नंबर पर। धर्मेंद्र पांडे जी का एक और स्टेटमेंट था, उन्होंने इस पे लिखा है कि शिक्षा मंत्री के आवास पर चलेंगे। साथियों, हम लोगों ने पूरा विश्वास है कि हमें सफलता मिल जाएगी, क्योंकि उन्होंने लिखा है कि 90% सफलता हम लोगों को मिल चुकी है, मात्र 10% सफलता प्राप्त करना और बाकी है। यह 10% प्राप्त सफलता तब प्राप्त होगी जब आप सभी लोग कल लखनऊ आएंगे। कल लखनऊ आना काफ़ी महत्वपूर्ण है। वेटिंग यदि क्लियर करवानी है 2016 और 2021 की, तो आप सभी लोग जल्द से जल्द लखनऊ के लिए तैयार हो जाएं। और सभी लोग उप मुख्यमंत्री, शिक्षा मंत्री और माध्यमिक शिक्षा की प्रमुख सचिव आराधना शुक्ला जी से मिलिए और कल तब तक उनके पास बैठिए, तब तक अनशन रखिए, तब तक आप शांतिपूर्ण अपनी मांग करते रहिए जब तक आपकी मांगों को कंप्लीट ना किया जाए। क्योंकि उन्होंने एक वीडियो पर मैंने अपलोड की थी, उसने कहा था कि हम एक हफ्ते पर आपकी बात पर अन-, बातचीत करेंगे। आज एक हफ्ते की जगह एक महीना हो चुका है, इसलिए आप सभी लोग को पुनः आना पड़ेगा और अपनी ताकत दिखाना पड़ेगा। चलिए मिलते हैं, कोई नए कोई अपडेट आएगी आपको तुरंत रूबरू कराएंगे। धन्यवाद।